Hello, a very warm welcome. आज हम आस्वादन करेंगे सगुण भक्त कवि Tulsidas ji ka एक पद। सिक्सटीन सेंचुरी पोएट थे तुलसीदास और उनका विनय संबंधी एक पद का आस्वादन आज हम करेंगे। ऐसी Mudhata Ya Mann Ki, परिहरी राम भगति सुर सरिता, आस करत ओस कन की। मानव की मूढ़ता या मूर्खता पर भक्त कवि तुलसीदास प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि मानव मन की मूर्खता तो देखिए, श्री राम भक्ति रूपी सुर सरिता को छोड़कर ओस की बूंद की चाह रखता है। सरिता यानी नदी, सुर सरिता गंगा जैसे पवित्र नदी। तो कवि कहते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि भक्त मानव सांसारिक सुख सुविधाओं के पीछे दौड़ता है और ईश्वर से दूर हो जाता है। यह तो ठीक वैसे ही हुआ जैसे कोई सुर सरिता अर्थात गंगा के पवित्र जल को छोड़कर ओस की बूंद की आशा रखे। ये हुई ना मूर्खता की बात। वे फिर चातक पक्षी का उदाहरण देते हुए कहते हैं, धूम समूह निरखी चातक ज्यों, तृषित जानी मति घन की, नहीं तह शीतलता न बारी, पुनि हानि होती लोचन की। कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि चातक पक्षी धुएँ के समूह, धुआँ होता है ना जो स्मोक, उसके समूह को देखकर वो सोचता है कि घने बादल, घने काले बादल उमड़ रहे हैं और बारिश होगी और उसे जल पीने को मिलेगा। ये जो पक्षी है चातक पक्षी, एक मिथोलॉजिकल बर्ड है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो केवल और केवल ऊपर से बरसने वाला पानी पीता है, नदी नाले का पानी नहीं पीता, चाहे वो कितना ही प्यासा क्यों ना हो। तो इसलिए चातक पक्षी हमेशा ऊपर की ओर आंख गड़ाए बैठा रहता है। एक मिथ है ये। तो कवि कहते हैं कि घने धुएं को देखकर चातक को भ्रम हो जाता है और फलस्वरूप क्या होता है, नहीं तह शीतलता न बारी, पुनि हानि होती लोचन की। उसे क्या होता है, धुएं से शीतलता भी नहीं मिलती, उल्टा उसके लोचन अर्थात उसकी आंखों को हानि पहुंचती है। ऐसी Mudhata Ya Mann Ki, परिहरी राम भगति सुर सरिता, आस करत ओस कन की, धूम समूह निरखी चातक ज्यों, तृषित जानी मति घन की, नहीं तह शीतलता न बारी, पुनि हानि होती लोचन की।
मानव की मूर्खता पर इन पंक्तियों में तुलसीदास जी प्रकाश डालते हैं कि उसे अच्छे बुरे को पहचानने का विवेक ही नहीं है। गंगा जल को छोड़ ओस की बूंदों की कामना करता है। और चातक को देखिए, धुएं को देख बादल समझ बैठता है। वैसे ही मनुष्य बुरी संगति में पड़ जाता है और उसकी अवस्था वैसे ही होती है जैसे चातक पक्षी की होती है। पानी भी नहीं मिलता, आंखें भी खराब होती है। सांसारिक सुखों के पीछे दौड़ने वाले मानव की भी यही तो स्थिति है। समझ गए आप? अब आगे बढ़ते हैं। ज्यों गच कांच बिलोकी सेन, जड़ छाह आपने तन की। टूटत अति आतुर आहार, बस छति बिसारी आनन की। बाज पक्षी की मूर्खता पर प्रकाश डालते हुए कवि कहते हैं कि सेन अर्थात बाज पक्षी जो होता है ना, ईगल, वो कांच में अपनी छाह देखता है, अपने तन की ही परछाई वो कांच में देखता है। गच यानी कठोर, कठोर कांच में बाज पक्षी अपने ही शरीर का रिफ्लेक्शन, प्रतिबिंब देखता है। यानी कि जो मिरर है वो उसमें ये जो बाज पक्षी अपना ही प्रतिबिंब देखता है, अपना ही रिफ्लेक्शन देखता है। और क्या करता है? टूटत अति आतुर आहार, उसे भोजन समझकर उस पर काफ़ी आतुरता पूर्वक वो टूट पड़ता है। एक्चुअली वो उसका ही रिफ्लेक्शन होता है, लेकिन बाज पक्षी को लगता है कि कोई और पक्षी है, उसे भोजन, उसका भोजन बना लें, तो वो आतुरता पूर्वक उस पर टूट पड़ता है। तो ऐसे करने पर क्या होता है, वो तो मात्र रिफ्लेक्शन होता है, प्रतिबिंब होता है। उसकी चोंच उस कठोर शीशे पर जब पड़ती है तो उसे काफ़ी दुख पहुंचता है। कवि कहते हैं उसी प्रकार मेरा मन भी उस बाज पक्षी की तरह मूर्खता कर बैठता है। मेरा मन भी सांसारिक सुखों की ओर आकृष्ट हो जाता है कई बार। मैं भी उस मूर्ख बाज की तरह टूट पड़ता हूँ, जैसे पैसों के लिए या धन संपत्ति के लिए मैं उस बाज की तरह काफ़ी उत्सुकता से टूट पड़ता हूँ। बाज कैसे टूटता है? अति आतुर आहार समझकर, अति आतुर होकर, काफ़ी एक्साइटेड होकर टूट पड़ता है। तो मैं भी वैसे ही हूँ, जब धन संपत्ति की बात आती है तो मैं भी क-, काफ़ी आतुर होकर टूट पड़ता हूँ। लेकिन एंड रिजल्ट क्या होता है? धन संपत्ति तो सब क्षणिक सुख होता है, सब माया होती है। कवि आगे कहते हैं, कह लो कहो कुचाल कृपानिधि, जानत हो गति जन की। तुलसीदास प्रभु हरहु दुसह दुख, करहु लाज निजपन की। हे कृपानिधि, हे कृपा के भंडार मेरे ईश्वर, इस कुचाल का मैं कहाँ तक वर्णन करूं।
जानत हो गति जन की, आप तो जनता की गति जानते ही हैं, आप तो सब कुछ जाने वाले अंतर्यामी जो ठहरे। तुलसीदास प्रभु हरहु दुसह दुख करहु लाज निजपन की। हे प्रभु कृपया दास तुलसी के दुख को हर लीजिए, दुख को दूर कर लीजिए और अपने शरणागत वत्सलता के प्रण की रक्षा कीजिए। भक्त कवि तुलसीदास मानव की मूर्खता एवं विषयासक्ति के बारे में कहते हुए ईश्वर से प्रस्तुत पद में विनय पूर्वक विनती करते हैं कि हे कृपानिधि, आप तो शरणागत वत्सल हैं, यह मूर्ख मानव आपकी शरण में आया है। अक्सर हम सांसारिक सुख सुविधाओं के माया मोह में पड़ने पर भटक जरूर जाते हैं, उस चातक पक्षी की तरह या फिर उस बाज पक्षी की तरह, और अंत में जिस तरह हानि चातक और बाज पक्षी का होता है, वैसे ही मानव भी धोखे में पड़ जाता है और पछताता है। लेकिन आप तो भक्त के दुखों को हरने वाले भक्त वत्सल हैं, अतः कृपा कर इस भक्त की रक्षा कीजिए। तो समझ गए ना, यही था इस विनय का पद का अर्थ, मानव की मूर्खता के बारे में तुलसीदास जी, अ, इस पद में प्रकट करते हैं कि मानव भी कितना मूर्ख है, वो अच्छे बुरे को समझ ही नहीं पाता और हमेशा बुरे की ओर आकर्षित होता है और कई बार ईश्वर से भटक भी जाता है। और उसकी अवस्था ऐसे होती है कि राम भक्ति रूपी गंगा जल को छोड़कर वो उसके कण के पीछे भागता है कभी, या फिर उस चातक के समान होता है जो धुएँ को देखकर घने बादल समझता है और अपने आँखों को नष्ट करता है। और कभी-कभी तो उस बाज के समान होता है जो अपना ही प्रतिबिंब देखकर आतुर होकर उस पर टूट पड़ता है। तो ऐसे में भक्त के सामने एक ही उपाय है कि वो अपने कृपानिधि श्री रामचंद्र से विनती करें कि कृपया मेरी रक्षा करें, कृपया मेरा उद्धार करें। तुलसीदास जी के बारे में जो इंट्रो था वो, अ, इसके पहले वाले पद में दे दिया है, तो आप कृपया उसे भी रेफर कर लें। Hope you understood this, uh, विनय का पद। So until we meet next time, it's bye from here.